वेलो अच्छो कैसे हो आप लोग वेलकम टू दी चैनल एम वी टुटोरियल यह यूट्यूब पे एक नए चैनल है जिस पे आप लोगों को मैच और फिजिक्स वेल बोर्ड के लिए मैच और फिजिक्स के वन शॉट थेरम पीवाएक्यों मैक्सिमम चीजे मिलने वाली है बह बहुत आशान तरीके से चीजों को कराया जाएगा बिल्कुल आसान रहेगा कोई डरने की बात नहीं है इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिफ्रेंसियेशन में जो तीन थियरम है तीन ही थियरम है लौल थियरम यह करने वाले एक प्यारी सी छोटी सी कहानी के दम पे आपन याद करने वाले उस कहानी में तीन किरदार है एक बेटा एक पापा और दादा है तो मैक्सिम लोग पहले से पहचानते हैं इनकेस अगर कोई नहीं पहचानता है तो मेरा नाम है वीजे प्रजापती मैंने पोस्ट गैजुशन किया इंजिरिंग में और फिछ आप इंस्ट्राग्राम पे वीजे पी अंडर स्कोर मैट को फॉलो करके मैसेज कर सकते हो तो चलो स्टार्ट करते विदाउट वेस्टिंग एनि आफ यॉर ताइप कि कि अकई अधि और तो देख लों यह आपका पहला थियराम है और इंपोर्टेंट ने कि पूछों के सार एकजाम में कौन सा एगा तीनों में से कुछ भी आ सकता है कोई गैर्शनली नहीं रहते है कि यह इसके बादब आला यह उसके बाद वाला यह उसके बाद रहे इंप्रूब्मेंट के नाम पे 1521 और जुलाइ 2018 में आया है मतलब टाफी बार आ चुका है इंपॉर्टेंट है इफ्रेंसियेशन चैप्टर में जो थीरम से ना उसकी एक खासियत है एक थीरम आप अच्छे से सीख लो इसी के बेसिक कॉंसेट्स यूज करके आगे के दोनों थीरम आपको आसानी से हो जाए ठीक है तो यह आपका पहला थीरम है थीरम क्या लिखा है वो जड़ा ध्यान दो और मैंने आपको बोला था यह कहानी हम याद करेंगे बेटा पापा और दादा की और उसके दम पर हम लोग क्वेश्च फंक्षण है और यू जो है इस डिफ्रेंशिय बल फंक्षण ओए देन पूब दैट वाइज अपने को प्रूफ करना है कि कैसे करोगे ठीक है जब ध्यान से देखो वाइज यू का डिफ्रेंशिय बल फंक्षण इसको मैं बोलूंगा यह रिलेशन जो वह पापा वाला र इसके पापा कौन है यू को सबसे पहले क्या डूंड़ना है आपको सबसे पहले डूंडना है कि सबसे चोटा कौन यहां पर सबसे छोटा कोट से बढ़ा गभा रहा हो तो सिर्फ इस थीरम के लिए नहीं बढ़ा रहा हो सबसे पहला ढूंडना है की शोटा कौन है सबसे छोटा में जैता यह तो सबसे पहले क्या लिखो गे और एक remember खुद ही बताओ कि तीनों का एज मालूम रहेगा एक बच्चा है एक थोड़ा पापा के उमर वाला और एक ददाजी के उमर वाला बहुत जादा चेंजेस किसमें नजर आते हैं छोटे बच्चे में एक 30-35 साल चालिस साल के इंसान में या फिर एक उननल म्हंतुत जो चैन्ज चेंज हो रहा है मतलब जो सबसे च्शो फूल एक लेट कि डेल्टा एक विच्चेंड और इंक्रेमेंट में मैं। अब मुझे बाद बत्दाओ एक्स में कुछ चेंज हो रहा है, मतलब छोड़े बच्चे में कुछ तो चेंज हो रहा है, तो अगर वो अच्छा चेंज है, तो इन डिरेकली उसके पापा का नाम अच्छा आएगा, दादा जी का नाम अच्छा आएगा, और अगर कुछ खराबी हो रही है, काली गलोच कर कर रहा है कलको क्या कर रहा है तो अगर चेंज होगा देल्टा यू और delta y. Therefore, corresponding changes in u and y are delta u and delta y respectively. मतलब u में जो changes हुआ, उसको हमने बोला delta u, और y में जो changes हुआ, उसको हमने क्या बोल दिया, delta y बोल दिया, कितना समझ में आ गया, yes, इसके बाद, यह जो छोड़ा बच्चा था था न, वो तोड़ा बड़ा हो रहा है, अब बड़ा हो रहा है, 14-15 साल के आसपास में हो गया, और बेचारा ऐसे महल पे आ गया, कि उसको जुए कहलने के आदत पड़ गई, उसको जुए कहलने के आदत पड़ गई, अब जुए का end क्या है, कंगाल हो न, मतलब वो जुए खेल रहा है, पूरा पैसा बरवात कर रहा है, as delta x tends to 0, 14-15 साल का लड़का पैसा लाएगा कहा स खुद का पैसा थोड़ी है उसके पर, कहां से पैसा आया, पपा का पैसा गया, मतलब अगर वो 0 होने की कोशिस कर रहा है, वो बरबाद होने की कोशिस कर रहा है, तो पापा का पैसा भी गया, दादा जी भी अभी दंदार है, चलती है घर में, मतलब पैसे पर पापा का नह to 0 यहां पर चलिए ना पापदा एंड य इतना होने के बाद यह बेशिक चीज के चोटा डेंज तो जिरो भाकि दोनों भी टेंज्ट जिरो इसके बाद क्या करना है DW सर हम लोग को जो प्रूफ करना है उस चीज को डेल्टा के टर्मश में लिख देंगे अपने जो भी प्रूफ करना है उसको डेल्टा के टर्मश में लिख दो consider consider क्या consider कर रहे है बच्छो सर वो जो लिखा है प्रूफ करने को वही consider करना है खाली किस form में consider करना है delta के form में मतलब क्या consider delta y upon delta x this is equal to delta y upon delta u into delta u upon delta x बरबर इसके बाद क्या इसके बाद क्या तो इसके बाद क्या करेंगे जो सबसे छोटा रहेगा वो टेंस टू जीरो लेंगे उसका limit टेंस टू जीरो लेंगे यहाँ पर तीनों में सबसे छोटा कौन है तीनों में सबसे छोटा है x मतलब limit हम जो लेंगे वह लेंगे डिटा एकस्टेंजटु से रोज टेकिंघ लिमेज डिटा एकस्टेंट ऊपर obrigado दोनों तरफ लेंगो तो यह क्या बन जाएगा लिमिट डेल्टा एक्स टेंस टू जीरो डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स इस इक्वल टू लिमिट जो है वो सबको देने का इसको भी देने का इसको भी देने का और इसको भी देने का जो जाएगा लिमिट डेल्टा एक्स टेंस टू जीरो डेल्टा u upon डेल्टा x, इतना इसके बाद क्या करना है बच्चो, इससे पूछ रहा है कि यहां पर सब लोग खुश है क्या, अब बोलोगे सर कैसे पता चलेगा कि कौन खुश है और कौन खुश नहीं है, जिनके अप ओन में डेल्टा x है वो डेल्टा x tends to zero से खुश रहते है क्या बोला समझ में आया जिनके अपउन में डेल्टा एक्स है वो लोग वो लोग डेल्टा एक्स टेंस टु जीरो से खुश है तो यहां पे दुखी कौन है सर यहां पे दुखी यह बंदा है देखो यह क्यों यह दुखी है क्यों यह दुखी है बच्चों क्यों दुखी है सर इसके अपॉन में डेल्टा यू है अगर इसके अपॉन में डेल्टा यू है तो यह खुश कैसे होएगा डेल्टा यू टेंस टू जीरो से खुश होगा बट यहां पे कौन है डेल्टा एक्स टेंस टू जीरो मतलब यह अगर delta x tends to 0 है इसका मतलब delta u tends to 0 होता है तो मैं इस particular जगह पे replace कर सकता हूँ किसको delta x tends to 0 को delta u tends to 0 तो यह मैं बता देता हूँ कि भाई अपने को पता है कि delta x tends to 0 अगर होता है तो delta u tends to 0 भी होता है बरबर तो क्या इस जगह पे delta u tends to 0 लिख लो ताकि वो particular term भी खुश हो जाए यह हो जाएगा limit delta x tends to 0 delta y upon delta x this is equal to limit delta x sorry delta u tends to 0 delta y upon delta u and to limit delta x tends to 0 delta u upon delta x सबके सब हो गए खुश अब सबके सब खुश हो गए तो question का जो statement दिया है ना उसका help लेने का question का क्या statement दिया है जरा ध्यान से देखो question में बोला है कि why जो है वो एक differentiable function है यू का वाई निक देनेगा since y is a differentiable function of u y is a differentiable function of u and u is a differentiable function of u and u is a differentiable function of u function of x यह जो differentiable function का मतलब है ना यह statement है ना इसका मतलब यह होता है इसका मतलब यह होता है बच्चों कि यह particular चीज कौन सा limit delta u tends to zero limit delta u tends to zero delta y upon delta u यह बन जाएगा dy by du and आपका यह term y u का function है तो d में convert हो गया यू x का function है तो वो भी d में convert हो जाएगा मतलब यह क्या बन जाएगा limit delta x tends to zero delta u upon delta x हो जाएगा du by dx इन दोनों को put कर दो equation number one में put this in equation number one आपका equation number one क्या बन जाएगा limit delta x tends to zero delta y upon delta x is equal to dy by du into du by dx यह हो गया मेरा equation number two इसके बाद क्या करने का जराध्यान से देखो इसके बाद क्या करना उसके पहले एक बार हलका सा revision कर लो ताकि आगे की तिरम और अच्छे समझ बहाएगा सबसे पहला वा यू का function है वा यू का पा पा यू एक्स का function है यू एक्स का पापा तो सबसे चोटा कौँन है एक्स है उससे बड़ा यू है उससे बड़ा वाय है तो लिख देंगे उसी के हिसाब से फिर सबसे छोटा वाला जुवा खिलने के आदत पड़ गई पैसा बरबाद कर पैसा लाएगा कहा से पपा का और ददा का पैसा गाया यह लिख दिया फिर जो प्रूब करना उसको कंसीडर कर लो डेल्टा के टम्स मे उसके बाद लिमिट लेना है कौन सा लिमिट है बच्चो डिल्टा एक्स्टेंज तो जिरो नहीं याद रखना है सबसे छोटा वाला टेंज तो जिरो उसके बाद लिख दिया सबको लिमिट दे दिया अब उचने का कोई आप दुखी है क्या यह बोलेगा देख भाई मैं है यह क्यों दुखी है क्योंकि मेरे अपउन में डेल्टा यू है तो उन्हें मेरे को क्या दिया डेल्टा एक्सेंज दू जीरो दिया तो पिर क्या करेंगे फिर वह इंट को जब सब खुश हो जाएंगे तो yu का function, ux का function, मतलब ये बन जाएगा dy by du, ये बन जाएगा du by dx, लिख दिया, इसके बाद हम बोलेंगे कि अगर RHS में limit exist हो रहा है, since limit on RHS exist, RHS में limit exist हो रहा है, therefore LHS में भी, limit on LHS should also exist, LHS में भी exist होना चाहिए और अगर LHS में भी exist होना चाहिए, अगर LHS में भी exist होना चाहिए, तो ये particular चीज क्या बन जाएगा, अगर LHS में भी limit exist होना चाहिए, तो ये क्या बन जाएगा, dy by dx बन जाएगा, और अगर वो dy by dx बन रहा है, इसका मतलब y क्या है, differentiable function of x है, therefore y is a differentiable function of x and limit delta x tends to 0, delta y upon delta x, ये क्या बन जाएगा बच्चो, dy by dx, क्या बन जाएगा ये, dy by dx, एक मिनटा, यहाँ पर, यहाँ पर, लिमिट on LHS होना चाहिए था, मैंने LHS on LHS लिख दिया, ठीक है, बोलते समय, limit on LHS ही बोला है, वो लिखते समय लिख दिया था, therefore limit on LHS exist, ठीक है, ये, अब ये dy by dx, क्या बच्चो, dy by dx, इसी को पुट कर दो, equation number 2 में, therefore equation 2 becomes, therefore equation 2 becomes, equation 2 क्या बन जाएगा, equation 2 क्या बन जाएगा, ये क्या हो जाएगा बच्चो, यह हो जाएगा आपका dy by dx क्या बन जाएगा बच्चो dy by dx is equal to dy by du into du by dx क्या बन जाएगा dy by dx is equal to dy by du into d by dx तीन माँक के थिरम आते हैं अगर चार माँक के लिए आता है चार वाले में एक वन माँक का question इसके साथ में रहता है, तीनों थेरम जो है वो तीन-तीन मार्च के थेरम से, ठीक है, तो यह हो गया हमारा पहला थेरम, तो चलो देख लेते हैं आपन second वाला थेरम भी, second थेरम का statement कहा है देखो बच्चो, if y is equal to f of x is the differentiable function of x and x is equal to f inverse y exist, मतलब y is equal to f of x का inverse function exist करता है, थेरम में बहुत जादा help नहीं लगेगा उस चीज़ का, then prove that x is a differentiable function of y and dx by dy is equal to 1 upon dy by dx, जहां पे यह denominator जो है, वो 0 नहीं होना चाहिए ऐसा यहां पे बोला है, ठीक है, तो कैसे solve करेंगे, जरह ध्यान से देखना, solve करने से पहले, अगर आपको पिछला तीरम समझा है, बढ़ाया हुआ सब कुस समझ में आ रहा है, तो जरूर कमेंट करना है, लाइक करना है वीडियो को और चैनल सब्क्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, हम आपका help करने के लिए आए है, ताकि आपका बोर्ड एक्जाम बहुत अच्छे से जाए, तो आप से सिर्फ एक ही help चाहिए, दोस्तों में शेयर करो चैनल जितना ज्यादा हो सकता है, थेंक्यू, तो देखो अभी, इफ y is equal to f of x, is a differentiable function of x, y x का पापा है, यहां दादा जी गए, दादा जी गए, ठीक है, गुमने गए, ज्यादा आप सोचो मत, y is a function of x, मताँ य जो है वो x का पापा, तो ही लोग है इदर, y x का पापा, छोटा कौन, सर एक्ट, छोटा कौन है, x, तो लेट, let delta x be small change in x, ठीक है, therefore corresponding change in, therefore corresponding change in y is delta y, यह basic बता दिया, फिर सबसे चोटा वाले को जुआ खेलने के आदत पड़ी, as delta x tends to 0, पापा का, therefore delta y tends to 0, यह एकदम basic वाला होगे, इसके बाद क्या करेंगे, तर इसके बाद ना हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, जो प्रूफ करना उसी को delta के terms में लिखेंगे, ठीक है, बड़े आपर मैं बोल रहा हो कि जो प्रूफ करना उसी को, इस बंदे को left में लेके आजाओ, इस बंदे को left में लेके आजाओ, multiplication हो जाएगा, ठीक है, तो क्या consider करना है, जरत ध्यान से देखो, consider, उसको अगर मैं left में लेकिया और delta के term में लिखा, तो delta y upon delta x into delta x upon delta y is equal to y, यह मैंने consider कर लिया, अब क्या करेंगे, अब हम लोग इसको बेज़ेंगे upon में, ताकि यह इसके जैसा दिख जाए, इसको बेज़ेंगे upon में, therefore, delta x upon delta y, यह हो जाएगा, 1 upon delta y by delta x, इसके बाद क्या करने का, सर इसके बाद limit लेने को आपने बोला था, कौन सा limit लेने को बोला था, सबसे चोटा वाला tends to 0, तो सबसे चोटा कौन है यहाँ पे, सर सबसे चोटा है delta x, that is x, यहाँ पे limit जो लोगे, वो कौन सा लोगे, taking limit, delta x tends to 0 on both the sides, और एक चीज बच्चो, और एक चीज, यह upon में गया, तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा, कि upon वाला बंदा, 0 के equal नहीं हो सकता, ठीक है, कॉमन सी बात है, अगर upon में 0 हो गया, तो answer क्या हो जाएगा, not define हो जाएगा, लफड़ा हो जाएगा, यह आ गया, अब इसको limit दो, दोनों को, left side में भी दे दो, right side में भी दे दो, तो यह हो जाएगा limit, delta x tends to 0, delta x upon delta y, यहाँ पे आ जाएगा limit, delta x tends to 0, 1 upon delta y by delta x, बराबर, यस सर, अब क्या करेंगे, सर अब हम लोग ढूंडेंगे कि क्या यहाँ पे कोई दुखी है, कोई है क्या दुखी, बच्चो, हाँ सर है, कौन है, सर, left side वाला, क्यूं, अच्छा, उसके पहले एक शेप और करना पड़ेगा, limit इसको दिखाना पड़ेगा, लिखके, उसके बाद में देखेंगे कि यह दुखी है, क्यों दुखी है, क्योंकि upon में delta y है, और मैंने क्या दिया, उसको delta x tends to 0, उसको खुश कर देंगे, सबसे पहले, limit दे दो upon में इदर, 1 को limit दे के मतलब है नहीं, जाएगा upon में, तो यह हो जाएगा, limit, यह क्या हो जाएगा बच्चो, limit, delta x tends to 0, delta x upon delta y, this is equal to 1 upon, limit, delta x tends to 0, delta y upon delta x, फिर आपे मैं बोल दूँगा कि, as, delta x tends to 0, therefore, delta y tends to 0, ताकि यह particular बंदा खुश हो जाए, limit से, लिख दो, therefore, limit, delta y tends to 0, delta x upon delta y, this is equal to 1 upon limit, delta x tends to 0, delta y upon delta x, अब खुश, जब सब खुश तो आपन भी खुश, कैसे खुश, statement को पकाड़ लो, statement को क्या लिखो, y जो है, वो x का differentiable function है, दिया हुआ है, says, y is a differentiable function of x, y, x का differentiable function है, बोले तो, बोले तो, limit, delta y, limit, delta x tends to 0, delta y upon delta x, आ जाएगा, dy, y, d, x, इसको हम लोग पुट कर देंगे, equation number 1 में, कहाँ पुट करेंगे, बच्चो, equation number 1 में, ठीक है, equation number 1 में पुट करने के बाद होगा, क्या, क्या होगा, 1 upon d y by dx आ जाएगा, यह हो जाएगा, therefore, therefore, limit, delta x tends to 0, delta y upon delta, sorry, delta x upon delta y, यहाँ पर, यह इसमें पुट कर रहे हैं, तो, limit, delta y tends to 0, delta x upon delta y, this is equal to 1 upon d y by dx, यह क्या बन जाएगा, d y by dx, फिर क्या बोलेंगे, sir, limit RHS में exist हुआ, इसलिए LHS में भी exist होना चाहिए, ठीक है, since limit on RHS exist, अगर RHS में limit exist हो रहा है, therefore, limit on LHS should also exist, LHS का भी limit, LHS में भी limit exist होता है, ठीक है, और अगर LHS में limit exist हो रहा है, LHS में limit exist हो रहा है, इसका मतलब, x जो है, वो y का differentiable function रहेगा, therefore, x is a differentiable function of y and limit delta x tends to 0 delta x upon delta y, क्या बन जाएगा, dx by dy, इसको put कर देंगे, हम equation number 2 में, put this in equation number 2, आपका question बन जाएगा, limit change हो जाएगा, लिमिट exist हो गया, तो यह बन जाएगा, बच्चो, dx upon dy is equal to 1 upon dy by dx, अपान वाली चीज, 0 नहीं होनी चाहिए, अपान वाली चीज, 0 नहीं होनी चाहिए, समझ में आ गया, clear है, एकदम आसान था, क्योंकि पहला थीरम बहुत अच्छे से आपनने किया है, बिल्कुल वही format को follow किये है, ठीक है, समझ में आ गया, वीडियो लाइक नहीं मारे हो, लाइक मार देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चलो अगला थीरम देखते हैं, अगला थीरम, ये रहा आपके सामने, सर ये तो आपने लिक के दिया है, बच्चा, सेम कॉंसेप्ट है, तो वीडियो का लेंथ क्यों बढ़ा हो मैं, मैं समझा के देता हो, आपको समझने से मतलब है वीडियो, क्योंकि पढ़एंगे, फिर आपस दस मेंट बढ़ेगा, इसका आप खुषते कर सकते हो, समझा के दे देता हो, बहुत अच्छे से, एकस टी का फंक्षन है, वाई भी टी का फंक्षन है, अब बोलो कि सर, आप तो फंक्षन को पापा पापा चिला रहे थे, एकस टी का पापा, वाई टी का पापा, बतब टी के दो दो पापा, सर ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है, एक काम करो, एक काम करो 1 चाचा बना दो अब लोग किसको चाचा बनाएंगे सबसे चोटा है पिर X पिर Y तो सबसे चोटा वाला let delta t be small change in t therefore corresponding changes in x and y are delta x and delta y respectively ठीक है फिर सबसे चोटे वाले को जू एकल ने किया आदत बाखी दोनों का भी पैसा गया बरबाद हो गया ठीक है तो as delta t tends to 0 therefore delta x tends to 0 and delta y tends to 0 फिर जो प्रूफ करना है उसी को delta के terms में लिख दो लिख देंगे फिर क्या करना है सर लिमिट ले लो कौन सा limit लेते याद रखना delta x tends to 0 रटा नहीं मारना है सबसे चोटा वाला tends to 0 रटा मारना है सबसे चोटा वाला सबसे चोटा कौन है delta t taking limit delta t tends to 0 on both the sides दोनों तरफ limit ले लेंगे ले लो सबको दे दो पूछो की भाई कौन दुखी है यह बोलेगा मैं दुखी हूँ क्यों दिखी है भाई तो क्योंकि सर देख लो उसके आपॉन में delta x है आपने delta t tends to 0 बेचारत दुखी ना होता क्या खुश हो के पेड़ा माटे नहीं न इसका मतलब इसको खुश करने के लिए इस जगह पे delta x tends to 0 लिखना पड़ेगा तो as delta t tends to 0 therefore delta x tends to 0 लिख दिया यह as it is copy कर लिया सब खुश होगे question को पकड़ लो x और y differentiable function of t है इसका मतलब लिए डेल्टा t tends to 0 लिए डेल्टा x अपॉन डेल्टा d क्या बन जाएगा डी एक्स बाइडी बन जाएगा और और लिमेट डेल्टा t tends to 0 डेल्टा y अपॉन डेल्टा t क्या बन जाएगा डी वाइवाइड डी यहां पे हम लोग रख देंगे इसको कि RHS में अगर लिमीट एक्जिश्ट कर रहा है तो LHS में भी करना चाहिए और LHS में अगर करना चाहिए तो y जो है वो x का differentiable function होगा और y अगर x का differentiable function होगा तो यह particular चीज क्या बन जाएगी बच्चो dy by dx इसी को equation number 2 में put कर देंगे यह आजाएगा dy by dx यह dy by dt और यह क्या dx by dt अपान वाली चीज अपान वाली चीज जिरो के equal नहीं होने चीज़िए आई होप तीनों के तीनों थिरम्स आप लोगों को सबज में आये हैं अगर ऐसा है तो जरूर जरूर वीडियो को like करना है दोस्तों में शेयर करना है और comment किये विना जाना नहीं ठीक है आपको इस lecture का पीडियाप का मिलेगा description में एक बर देख लेना और इन केस कुछ पर्शनल डाउट है मैट कैसे पढ़ना है आप मैस में कुछ भी डाउट है तो आप विजैपी अगले वीडियो में जल्दी ही वीडियो भी आ जाएगा इंडेफिनेट इंटीग्रेशन का तियरम उसमें कराऊंगा और पूरे के पूरे तियरम को कवर करूंगा तब तक ख्याल रखो पढ़ाई करते रहो लब यू आल बाई